अस्सलाम वालेकुम dear learners and potential entrepreneurs, welcome in the video. Video अहम है because product design and quality के बारे में हम बात करने वाले हैं। अच्छा, प्रोडक्ट क्वालिटी एक बहुत ही ज़्यादा अहम टॉपिक है because product quality बज़ाहिर जिस तरह हम इसको एज अ कंज्यूमर एक्सप्लेन करते हैं, ये इतना भी सादा सिंपल कॉन्सेप्ट नहीं होता। अच्छा, अगर आ, उसकी एक बहुत ही सादा डेफिनेशन देखना चाहें प्रोडक्ट क्वालिटी की, तो product quality is defined as a zero defect product और सर्विसेज। अब ये ज़ीरो डिफेक्ट बनाने के लिए अगेन बहुत अहम एक पूरी की पूरी पीछे एक क्या कहना चाहिए, एक सेट ऑफ प्रोसीजर होता है जो फॉलो किया जाता है। आप जो मटेरियल या इंग्रेडिएंट्स इस्तेमाल कर रहे हैं उनके अंदर कोई इशू ना हो, आपके जो प्रोसेसेस हैं उनके अंदर कोई इशू ना हो, आपने जिस तरह उस प्रोडक्ट या सर्विस को डिज़ाइन किया है उसकी डिलीवरी में कोई इशू ना हो, जिस तरह आपने वादा किया है कि मेरी प्रोडक्ट या मेरी सर्विस आपको ये परफॉर्मेंस ऑफर या बेनिफिट ऑफर करेगी, कंज्यूमर भी एग्जैक्ट उसी बेनिफिट को एंजॉय कर सके या उसी उसी परफॉर्मेंस को एंजॉय कर सके। और आपने अगर प्रोडक्ट के बारे में क्लेम किया है कि जो मेरी प्रोडक्ट है ये आने वाले चार या पाँच सालों के लिए आपको तंग नहीं करेगी, तो उसको तंग नहीं करना चाहिए। सो प्रोडक्ट क्वालिटी में जब हम ये क्लेम करते हैं कि any product which is a zero defect product, तो क्वालिटी इशू इतना आसान नहीं होता। बाय डेफिनेशन जो अमेरिकन सोसाइटी फॉर क्वालिटी है, they define quality as characteristics of product और service that bear on it ability to satisfy the stated or implied customer needs. आपके लिए एक्सप्लिसिट और इम्प्लिसिट प्रोमिसेस के बारे में भी हमने जिसे कहते हैं एंटरप्रेन्योर को यहाँ पर स्टूडियो में बुलाया है। आप सुनेंगे कि ये एक्सप्लिसिट इम्प्लिसिट प्रोमिसेस होते क्या हैं और किस तरह ये इम्पैक्ट कर रहे होते हैं आपकी परसीव्ड, एज अ कस्टमर भी तो आपने परसीव की होती है ना क्वालिटी। एक क्वालिटी वो है जो आप एज एन एंटरप्रेन्योर ऑफर करेंगे अपने कस्टमर को, और एक वो क्वालिटी है जो कस्टमर परसीव करेगा कि उसको इस प्रोडक्ट या आपकी इस सर्विस से क्या बेनिफिट्स मिलने चाहिए, और दोनों का एक जगह पर होना, यानी in other words American Society for Quality ने आ, किस तरह से क्वालिटी को डिफाइन किया है कि आपकी प्रोडक्ट के अंदर ये ये एबिलिटी, ये करेक्टरिस्टिक होनी चाहिए कि वो कस्टमर की नीड और वांट को, चाहे वो स्टेटेड हो, कहीं लिखी भी आपने उनसे प्रॉमिस किया हो, या इम्प्लाइड अंडरस्टैंडिंग हो कस्टमर की, या आपकी इम्प्लाइड प्रोमिसेस हो, इम्प्लिसिट या एक्सप्लिसिट प्रोमिसेस हो, उनको पूरा होना चाहिए। अगर वो पूरे होते हैं तो that is quality, अगर वो पूरे नहीं होते that is not a quality. Quality जो है उसके बारे में चंद एक चीज़ें आपके जहन में बहुत क्लियर होना चाहिए एज एन एंटरप्रेन्योर।
अगर आपने ये प्रॉमिस कर ही लिया है अपनी ज़ात के साथ कि you will not compromise on quality. अच्छा, सबसे पहली बात तो ये है कि क्वालिटी जो है क्या है। नंबर वन, ये एक बहुत अहम पोजिशनिंग टूल है। बाय पोजिशनिंग मीन्स कि आप अपनी प्रोडक्ट को अगेंस्ट द कंपेटिटर्स कहाँ रेट करते हैं। क्या आपकी प्रोडक्ट आपके कंपेटिटर्स के प्रोडक्ट के बिल्कुल बराबर है, या आपकी प्रोडक्ट आपके कंपेटिटर से क्वालिटी में थोड़ी लो है लेकिन प्राइस में भी बहुत ज़्यादा लो है। यानी आप अगर क्वालिटी पे कॉम्प्रोमाइज़ कर रहे हैं तो उसके लिए प्राइस भी बहुत कम चार्ज कर रहे हैं, या आपकी प्रोडक्ट आपके कंपेटिटर से बहुत बेहतर है। अगर आप सेम प्राइस चार्ज कर रहे हैं लेकिन हो सकता है कि आपकी प्रोडक्ट या आपकी सर्विस क्वालिटी में आपकी कंपेटिटर के प्रोडक्ट से बहुत बेहतर है। ये जो क्वालिटी है, आपने अक्सर देखा होगा सबसे पहला क्लेम ही किसी प्रोडक्ट या किसी सर्विस के बारे में उसकी क्वालिटी के लिहाज से ही किया जाता है। सो क्वालिटी एक अहम पोजिशनिंग टूल है। सेकेंड इंपॉर्टेंट चीज़ याद रखिएगा, क्वालिटी का प्रॉमिस चाहे इम्प्लिसिट है एक्सप्लिसिट है, यानी आपने कहीं लिख दिया है उसको एज अ वारंटी गारंटी, या आपने उसको बातचीत में कन्विंस किया है, कुछ वादे किए हैं उसके साथ ज़बानी कलामी कि मेरी प्रोडक्ट सर्विस कम अज़ कम ये बेनिफिट और इतने सालों तक तो आपको ऑफर करेगा। आपकी क्वालिटी बेसिकली आप अपनी प्रोडक्ट या सर्विस की परफॉर्मेंस बयान कर रहे होते हैं। इन अदर वर्ड्स आपको ये समझना चाहिए बीइंग एन एंटरप्रेन्योर कि प्रोडक्ट की क्वालिटी का ताल्लुक डायरेक्टली आपकी प्रोडक्ट और आपकी सर्विस की परफॉर्मेंस से होगा। क्वालिटी प्रॉमिस का ताल्लुक या प्रोडक्ट क्वालिटी सर्विस का ताल्लुक डायरेक्टली कस्टमर वैल्यू से भी होगा। कस्टमर हमेशा वैल्यू करता है क्वालिटी को। अच्छा, जितनी मर्जी वो बात कर ले, हम और आप भी कस्टमर हैं, हम जितनी मर्जी बात कर लें कि वी आर प्राइस सेंसिटिव, हमने थोड़े कम पैसे दिए हैं या कम पैसों में हम चीज़ ख़रीद लेंगे, बट कहीं ना कहीं हमारी ख्वाहिश ज़रूर होती है कि कम पैसों में ख़रीदी हुई चीज़ भी अच्छी क्वालिटी प्रोडक्ट हो या अच्छी क्वालिटी सर्विस हो, या कम अज़ कम जितना हम चाह रहे हैं उतना बेनिफिट तो हम इंजॉय कर सकें। सो इसीलिए quality is a direct directly linked with the value for the customer as well. ये कस्टमर सेटिस्फैक्शन के साथ भी क्वालिटी का बहुत गहरा ताल्लुक होता है और इसीलिए क्वालिटी किसी भी प्रोडक्ट या किसी भी सर्विस की डायरेक्टली लिंक होती है with the long term relationship with the customer. ये बात याद रखिएगा, बीइंग एन एंटरप्रेन्योर, ख़ास तौर पर अगर आप पहली दफ़ा मार्केट में जा रहे हैं, आपकी प्रोडक्ट क्वालिटी बहुत सी किताबों में इंक्लूडिंग द फिलिप कॉटलर, उन्होंने बहुत मज़ेदार डेफिनेशन दी है। उन्होंने कहा बहुत से एंटरप्रेन्योर्स क्वालिटी को इसी तरह से डिफाइन करते हैं कि if customer is coming back to us और वो हमारी प्रोडक्ट को दोबारा या हमारी सर्विस को दोबारा ख़रीद रहा है ना, it means it is of good quality, it is of good price, it is of for good value. So again quality product की इंतहाई अहम है। आपने क्वालिटी को कहाँ तक लेके जाना है। डायमेंशंस ऑफ क्वालिटी को अगर हम देखें, प्रोडक्ट क्वालिटी को हम देखें, तो आपके पास दो चीज़ें आती हैं।
नंबर एक, आपने क्वालिटी का लेवल क्या रखना है और नंबर टू, आपकी commitment and consistency with quality. अच्छा, लेवल ऑफ क्वालिटी का मतलब होता है परफॉर्मेंस क्वालिटी। लेवल डिपेंड करेगा अगेन आपके फर्म की जो ऑब्जेक्टिव्स हैं, आपकी बेसिक आइडियोलॉजी है, आपका भी अपना एक, एक मिजाज है। आ, कुछ लोग होते हैं जल्दी से थोड़ा सा कंपटीशन आता है घबरा जाते हैं और जल्दी से जो क्वालिटी है उस पर कॉम्प्रोमाइज़ कर लेते हैं कि ताकि हमारी कॉस्ट रिड्यूस हो जाए और हम लो प्राइस के ऊपर कस्टमर को सर्व करना शुरू कर दें। कुछ कस्टमर्स ऐसे, again I repeat, being an entrepreneur you need to understand I am also a customer. आपसे मैं कम प्राइस भी कोई प्रोडक्ट खरीदूं but I had a certain you know kind of a perceived quality, कम अज़ कम प्राइस कम दिया लेकिन इतना बेनिफिट तो मुझे कम अज़ कम एंजॉय करना चाहिए। So again level of quality का मतलब ये है कि परफॉर्मेंस आप क्या ऑफर कर रहे हैं, आपकी प्रोडक्ट, आपकी सर्विस कितनी बेहतर परफॉर्मेंस दे सकती है। अगर आप उसको ज़्यादा ऑब्जेक्टिफाई करना चाहते हैं, फॉर एग्जांपल मैं आपसे ये वादा करूं कि ये बहुत लो प्राइस प्रोडक्ट है, आप इसको ख़रीदते हैं तो कम अज़ कम आपके अगले छः महीने तो निकाल ही देगी ये प्रोडक्ट, आपके अगले छः महीने निकल ही जाएंगे। Again it's a performance, so level क्या है आपका। Coming back to the point number two, commitment, conformance, consistency of the quality. आपने क्वालिटी के साथ अपनी कमिटमेंट कितनी रखी है। आपको बहुत से एंटरप्रेन्योर्स मिलेंगे, बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि जो उनकी इनपुट प्राइसेस है वो बहुत बढ़ जाती हैं, अपनी प्राइस ही बढ़ा देते हैं लेकिन क्वालिटी पे कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करते। I suggest you कि हमने एक वीडियो रिकॉर्ड की है विद अलमास हैदर साहब। टॉपिक तो उनका कंपटीशन पर ही है, लेकिन उसके अंदर आपको प्रैक्टिकल इंसाइट मिलेगी कि क्वालिटी क्या है, कहाँ आपने कॉम्प्रोमाइज़ करना है, कहाँ आपने कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना। बीइंग एन एंटरप्रेन्योर उन्होंने कहा कि when we started our business, हमने ये अपने आप से वादा किया हुआ था कि हम क्वालिटी पे कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेंगे। हमारा कंपेटिटर जितना मर्जी कॉम्प्रोमाइज़ कर ले क्वालिटी पे, जितनी मर्जी बुरी इंग्रेडिएंट्स या इनपुट इस्तेमाल कर ले, ठीक हो गया, और जितनी मर्जी प्राइस लो ऑफर कर ले, हम क्वालिटी पे कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेंगे। So again it depends upon you कि आपकी कमिटमेंट क्वालिटी के साथ कितनी है। और again by the commitment we are not saying कि आप रिजिड हो जाएं हर लिहाज से कि जी आपने किसी तरह भी, बाज़ औक़ात आप अपनी क्वालिटी जो है उसको सस्टेन करते हैं, लेकिन बाज़ औक़ात आपको ज़्यादा बेहतर inputs at a better price मिल जाते हैं। यानी आप क्वालिटी भी मेंटेन रखते हैं, अपना लेवल भी चेंज नहीं करते, अपनी कमिटमेंट्स भी ब्रेक नहीं करते, लेकिन बाज़ औक़ात आपको ऐसा ऑल्टरनेट मिल जाता है कि जिसकी वजह से कॉस्ट रिड्यूस हो जाती है, तो आप प्राइस भी जो है वो कम चार्ज कर सकते हैं। एक मिथ को ब्रेक कर लें।
एक मिथ पाई जाती है कि अगर आपकी जो प्रोडक्ट की क्वालिटी है वो हद से ज़्यादा हाई होगी तो कॉस्ट भी हद से ज़्यादा होगी और इसलिए प्राइस भी ज़्यादा चार्ज करेंगे, क्योंकि प्राइस यूजुअली क्या होती है, कॉस्ट प्लस मार्जिन। बहुत से रिसर्च एंड डेवलपमेंट डिपार्टमेंट्स जो बहुत अच्छी फर्म्स के हैं, they are working on cost innovation. Quality भी कॉम्प्रोमाइज़ ना हो, कॉस्ट भी जो है वो प्रोडक्शन की रिड्यूस हो जाए, और plus they can offer a good price to the customer with a good value, with a good quality. So again देखें आप कॉस्ट इनोवेशन कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं। यूजुअली क्वालिटी की आठ डायमेंशंस बताई जाती हैं, यानी बीइंग अ कस्टमर अगर मैं आपसे ये कहूँ कि it is a quality product, मैं इस प्रोडक्ट को बहुत इंजॉय कर रही हूँ, तो मेरे मेरे पास मल्टीपल ऑप्शंस क्या होंगे? By quality what I mean, I mean number one, या तो इसकी परफॉर्मेंस बहुत अच्छी है, नंबर टू इसके फीचर्स बहुत अच्छे हैं, नंबर थ्री ये एक रिलायबल प्रोडक्ट है। ऐसा नहीं है कि मैंने कोई आग बुझाने वाला आला आपसे लिया और पता चले जब आग लगी हुई है तो वो आला ही नहीं चल रहा है, ठीक है। It's a reliable product. Again हमने जो बात की थी कमिटमेंट की, कन्फॉर्मेंस है, ड्यूरेबिलिटी है। ये नहीं है कि क्वालिटी का मतलब बाज़ औक़ात आपने बहुत से ब्रांड्स देखे होंगे जो अपनी ड्यूरेबिलिटी को क्लेम कर रहे होते हैं कि हमारी क्वालिटी बहुत अच्छी है। आप पूछते हैं कैसे, तो वो बताते हैं कि हमारी प्रोडक्ट ड्यूरेबल है, जल्दी नहीं टूटती। सर्विसेबिलिटी भी क्वालिटी का एक हिस्सा है। आपको एक सर्टन ब्रांड लेने जाते हैं या एक ख़ास प्रोडक्ट या सर्विस ख़रीदते हैं और आप कहते हैं कि आपने क्यों ख़रीदा, तो उन्होंने कहा उनकी आफ्टर सेल सर्विसेज बहुत अच्छी हैं, कोई भी छोटा सा इशू होता है हम कॉल करते हैं, फ़ौरन बंदा घर आ जाता है। It is also one of the dimension of the quality. Aesthetic sense, आपका डिज़ाइन और आपकी perceive quality. Being a customer I had understanding of a quality in my mind. हो सकता है आप कुछ और ऑफर कर रहे हो लेकिन मुझे आपसे कुछ और चाहिए हो। इन आठ डायमेंशन में एक चीज़ आपको नज़र नहीं आई है, बट फ्रैंकली स्पीकिंग प्राइस में हम आपको बताएंगे कि प्राइस भी बेसिकली डायरेक्टली कोरिलेटेड होती है with the perception of quality. जितनी हाई प्राइस होगी, कंज्यूमर हमेशा ये अस्यूम करेगा कि हाई प्राइस इसलिए चार्ज की जा रही है because quality बहुत अच्छी है, इसके सारे इंग्रेडिएंट्स या इनपुट जो इस्तेमाल हुआ है, इसका डिज़ाइन, इसके after sale services. Usually claim भी यही किया जाता है बाय इन एंटरप्रेन्योर्स कि आप प्राइस क्यों ज़्यादा चार्ज कर रहे हैं, because मेरी प्रोडक्ट बहुत अच्छी क्वालिटी की है। So by quality next time कोई आपसे ये पूछे बीइंग एन एंटरप्रेन्योर क्या बाय क्वालिटी क्या अस्यूम करते हैं, क्या आपकी डेफिनेशन है क्वालिटी की, तो आप इन आठ डायमेंशंस में से कुछ डायमेंशंस या सारी डायमेंशंस बता सकते हैं। प्रोडक्ट डिज़ाइन भी क्वालिटी का हिस्सा होते हैं। एस्थेटिक्स की हमने बात की है, वो कुछ लोग उसको प्रोडक्ट स्टाइल कहते हैं। स्टाइल जो है थोड़ी सी एक लिमिटेड डेफिनेशन है। बाय स्टाइल मीन्स कि प्रोडक्ट लगती कैसे है, but design is more technical. Design के बारे में भी याद रखिएगा। नंबर एक, एक तो आपका जो डिज़ाइन है it's directly correlated with the value and satisfaction of the customer. आपकी प्रोडक्ट डिज़ाइन जो है वो आपके और कस्टमर के दरमियान में एक ताल्लुक बांधे रखती है।
डिज़ाइन का ताल्लुक प्रोडक्ट यूज़ एक्सपीरियंस से होता है। ये डिज़ाइन प्रोडक्ट का इतना यूज़फुल होना चाहिए कि जब मैं इसको इस्तेमाल करूं तो मेरा यूज़र एक्सपीरियंस अच्छा हो, राइट। और इसका ताल्लुक अगेन जैसे हमने आपसे कहा, आपने आठ डायमेंशंस देखी क्वालिटी की, तो डिज़ाइन भी एक अहम क्वालिटी है। जो प्रोडक्ट डिज़ाइन प्रोसेस है, यूजुअली अगर आप जाके देखें ऑनलाइन तो उसमें मल्टीपल डिशेज, ख़ास तौर पे वो एंटरप्रेन्योर्स जो इंजीनियर्स हैं और कोई ना कोई प्रोडक्ट डिज़ाइन कर रहे हैं, सो बेसिकली वो क्या करते हैं, वो अपने माइंड में डिज़ाइन लेते हैं, उनकी प्रोटोटाइप बनती है, सारी टेक्निकल छोटी छोटी चीज़ें इन्वॉल्व होती हैं इसमें, कौन सी टेक्नोलॉजी, किस लेवल की टेक्नोलॉजी, क्या इसकी जो टेक्नोलॉजी है वो हमें बाहर से इंपोर्ट करनी पड़ेगी, यहाँ से लेनी पड़ेगी। डिज़ाइन के बारे में ये बात याद रखिए, हर किताब में लिखा है डिज़ाइन प्रोडक्ट का आपका तब तक बेहतरीन नहीं हो सकता जब तक कि आप अपने कस्टमर की नीड को अच्छे तरीके से समझ नहीं लेते। आपका फॉल्टी डिज़ाइन आपकी प्रोडक्ट मुकम्मल तौर पे बंद कर सकता है और बाद इसीलिए प्रोटोटाइप बनाया जाता है और बार बार मार्केट में जाके उसको टेस्ट किया जाता है, फिर इम्प्रूवमेंट, फिर टेस्ट किया जाता है। आपने अक्सर देखा होगा जितनी बड़ी बड़ी इंडस्ट्रियल मशीन्स होती हैं या गाड़ियाँ बन रही हैं मिसाल के तौर पे, या उनके टायर्स बन रहे हैं मिसाल के तौर पे, वो हर तरह के टफेस्ट प्रेशर टेस्ट में से गुजरने के बाद वो कहते हैं कि नाउ वी आर इंश्योर्ड के अब ये जो गाड़ी है अगर ये ऑन रोड जा रही है तो ये सेफ़ है, अगर ये टायर्स हैं ये ऑन रोड जा रहे हैं तो ये अच्छी ग्रिप देंगे। अगेन टेस्ट टेस्ट से बार बार हम वापस अपने प्रोटोटाइप को डेवलप करते रहते हैं और बेहतर करते रहते हैं प्रोडक्ट डिज़ाइन को। Once the test is cleared हम उसको रिलीज़ करते हैं मार्केट के अंदर अपनी प्रोडक्ट और सर्विस को, और फिर इंतज़ार करते हैं कस्टमर फीडबैक का, और अगर वो अच्छा ना आए या कस्टमर कोई कंप्लेंट लेकर आए तो हम अगेन दोबारा जाते हैं उस प्रोडक्ट डेवलपमेंट डिज़ाइन को इम्प्रूव करने के लिए। याद रखिए डिज़ाइन ज़्यादा टेक्निकल साइड है किसी भी प्रोडक्ट क्वालिटी की। So you have to be very clear about it. See you in the next video.